हे गाइस, आज एक ऐसी वाली रेसिपी बनाते हैं जिसको खाने में भी मज़ा आ जाए। इसको तो बोलने में ही मेरे मुंह में पानी आ रहा है। तो इसके लिए लिया है मैंने कटहल, इसको बड़े-बड़े पीसेस में थोड़ा सा काटेंगे। और फिर लिया है मैंने आलू, इसको भी हम बड़े-बड़े पीसेस में काटेंगे। और प्रेशर में इन दोनों को डाल के, पानी डाल के, एक चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी डाल के एक व्हिसल होने के लिए हम छोड़ देंगे। और अब चेक कर लेंगे हमारा कटहल जो है, आ, अभी ये जो है एकदम 80% पक चुका है। तो इन सबको हम अभी छान लेंगे। अभी हम एक पैन में लेंगे सरसों का तेल, वो गर्म हो जाए तो इसके अंदर डाल देंगे हम वो कटहल को और इसको हम थोड़ा फ्राई कर लेंगे। कटहल को दोनों तरफ से अच्छे से थोड़ा सा लाल लाल होने के बाद ही इसको निकाल लेंगे। एकदम बढ़िया से लाल लाल हो चुका है कटहल को, तो इसको हम निकाल लेंगे और उसी तेल में हम डाल देंगे वो उबले हुए आलू और इसको भी थोड़ा सुनहरा कलर होने के लिए छोड़ देंगे। बस दोनों तरफ से जब आ जाए फिर इसको निकाल लेंगे। अब मसाला मैंने, मैंने कोई पेस्ट नहीं यूज़ किया है, तो इसके लिए मैंने अदरक, लहसुन और दो हरी मिर्च लेके उसको अच्छे से कूट लिया है। अभी हम प्रेशर कुकर में लेंगे सरसों का तेल और तेल गर्म हो जाए तो इसके अंदर हम सारे खड़े मसालों को डाल देंगे। सरसों के तेल में ही बहुत ज़्यादा टेस्ट आ जाता है कटहल का, तो ज़रूर ही सरसों का तेल का यूज़ करें। और फिर मैंने तीन प्याज काट के इसके अंदर डाल दिया है। प्याज को बहुत ज़्यादा लाल लाल नहीं भूनना है, बस थोड़ा सा हो जाए तो इसके अंदर हम अपने कूटे हुए मसाले डाल देंगे। फिर डाल देंगे टमाटर और इसके अंदर डाल देंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर और कश्मीरी मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और, अ, Mutton Powder का मैंने यूज़ किया है, क्योंकि मटन का जो पाउडर होता है वो बहुत ज़्यादा बढ़िया टेस्ट लाता है। तो फिर मसाला थोड़ा भुन जाए तो इसके अंदर डाल देंगे हम नमक। नमक को अच्छे से हमारा मसाला भुन चुका है तो हम अपना कटहल और आलू को भी इसके अंदर डाल देंगे और एक दो मिनट के लिए इसको भी अच्छे से भून लेंगे इसके साथ। आ, इसके अंदर डाल देंगे हम गर्म पानी, Kasuri methi और Garam masala, कटी हुई हमारी धनिया के पत्ते, और फिर हम इसको भी एक विजिल होने के लिए छोड़ देंगे। रेडी हो चुका है हमारा कटहल का sabji. खाओ पियो एंजॉय करो। वीडियो अच्छा लगा है तो like share and subscribe my channel.